ओम शांति। आज 8 नवंबर 2024 मीठी मुरली पर आधारित ये कविता। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे तुम पढ़ते हो राज योग की पढ़ाई, ये पढ़ाई है राजाई के लिए, नई दुनिया के लिए नई पढ़ाई। पढ़ाई के मार्ग पर चलते चलते कई बच्चे फेल हो जाते हैं, क्योंकि पढ़ाई में माया के साथ बॉक्सिंग में वो हार जाते हैं। माया की बॉक्सिंग में बहुत बड़ी चोट बुद्धि को लग जाती है, क्योंकि बाप से सच्चे नहीं है तभी उनको चोट लग जाती है। जो बच्चे बाप से सच्चे रहते हैं, बाबा कहे सदा सेफ रहते हैं। माया के घूंसे से बच जाते हैं जो सच बताकर हल्के रहते हैं। बहुत आज्ञाकारी मीठा बनना है, देह अहंकार में नहीं है आना, बाप के बने कोई भूल ना हो, माया की वार से खबरदार रहना। अपने वचनों में ताकत भरने, आत्म अभिमानी अभ्यास करना, बाप ने सिखलाया हम सुनाते, इस बात को स्मृति में रखना। हम बच्चे हैं ब्राह्मण सुफरिश्ता, देवताओं से भी ऊंचे हैं हम। बाप का ज्ञान परमात्मा मिलन, देवताएं ना जाने जानते हैं हम। अविनाशी नशे में रूहानी मजे और मौज का अनुभव करेंगे। अपनी सेवा बाप को अर्पण कर समर्पित आत्मा कहलाएंगे, समर्पित आत्मा कहलाएंगे। धन्यवाद। ओम शांति।